ओम शांति। तिरसठ जन्म भक्ति मार्ग में हम आत्माओं ने बहुत सारी तीर्थ यात्राएं की, जिससे हम थकते भी चले आए और हमारा धन दौलत भी खर्च हुआ। परंतु संगम पर बाबा हमें ऐसी यात्रा सिखलाते हैं, ऐसे तीर्थों पर ले जाते हैं जहाँ पर हमारी थकान दूर होती है और हमारी कमाई जमा होती है। आइए रिवाइज करते हैं आज के 7 अक्टूबर 2023 के मधुर महावाक्यों को। याद की यात्रा किसे कहेंगे? बुद्धि को यहाँ वहाँ भटकाने के बजाय घर में बाप को याद करना, बुद्धि को दूर दूर तक ले जाना। सच्चे दिल से बाप को याद करने वालों की निशानियाँ क्या हैं? वे भोजन पर याद में रहते, उनके मैनर्स बहुत अच्छे होते, बहुत सहनशील और मीठे होते, कोई भी बात बाप से नहीं छिपाते, उनसे कोई भी विकर्म नहीं हो सकता, उनकी नींद समय पर स्वतः खुल जाती, उनसे ऐसा कोई कर्म नहीं होता जिससे बाप की ग्लानि हो। किसको क्या कहा जाता है? सजाओं को दुख, आने जाने को यात्रा, परमात्मा को सतगुरु, सतयुग को स्वर्ग आश्रम, मनमना भव को रूहानी यात्रा, सिखलाने वाले उस्ताद को गुरु, सदगति दाता को सच्चा सच्चा गुरु। क्या होने से क्या होता है? निंदा कराने से पद भ्रष्ट हो जाता, रास्ता न पकड़ने से घड़ी घड़ी गिर पड़ते, मम्मा बाबा को याद करने से जमा नहीं होता, बाप का बनने से स्वर्ग का वर्षा ज़रूर मिलता, बाप को याद करने से सच्चे सच्चे स्वर्ग में जाते, किए हुए पाप बाबा को सुनाने से हल्के हो जाते, यहाँ रहकर विकर्म करने से सौ गुना सज़ा मिलती, शिव बाबा को ब्रह्मा में देखने से ऊपर जाने की आदत छूट जाती, शिव बाबा को याद न करने से पाप होते, विकर्म विनाश नहीं होते। अपने आप नेचुरल अटेंशन होने से किसी भी प्रकार का टेंशन नहीं आ सकता। साइलेंस की शक्ति जमा करने से क्या फ़ायदे होते हैं? श्रेष्ठ पद के अधिकारी बनते, चेहरे से खुशी की रूहानी झलक दिखाई देती। कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा क्यों है? मनुष्य इन ज्ञान की बातों को नहीं समझते क्योंकि नई हैं। बाप को याद करना है क्योंकि अब छोटे बड़े सबका मौत सामने खड़ा है। संपूर्ण निर्विकारी दुनिया की रस्म रिवाज ज़रूर अच्छी होगी क्योंकि स्वर्ग है। बाबा को किए हुए पाप सुनाने से हल्के हो जाते क्योंकि बाप के साथ धर्मराज भी है। यहाँ सबको कहना है कि भगवान को याद करो क्योंकि सबको बाप के पास जाना है।
हमें क्या करना है? सहनशील बनना है, भूल होने पर क्षमा मांगनी है, सबको बाप का परिचय देना है, बहुत अच्छे मैनर्स धारण करने हैं, बाप जो सिखलाते हैं वह समझना है, मुरली लिखकर फिर रिवाइज करनी है, शिव बाबा को परम धाम में याद करना है, कोई कुछ कहे तो सुना अनसुना कर देना है, साइलेंस की शक्ति द्वारा जमा का खाता बढ़ाना है, कोई भी बात हो जाए तो बाप को रिपोर्ट करना है। हमें क्या नहीं करना है? पाप, भूल, डिस्कस, देह को याद, लड़ाई झगड़ा, रजिस्टर को खराब, सतगुरु की निंदा, किसी का सामना, मम्मा बाबा को याद, ब्रह्मा के चेहरे को देखना, कोई किताब आदि पढ़ना। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। दो युगों तक हमने अनेक भूलें की, अब शिव बाबा हमें अभूल बनाने आए हैं। तो वर्तमान समय यदि हमसे कोई भूल होती भी है तो हमें अवश्य ही क्षमा मांगनी है ताकि आधा माफ़ हो जाए और पूर्ण रीति से सज़ाओं से मुक्त होने के लिए शिव बाबा को याद करना है। और क्योंकि हमें नई दुनिया में भी जाना है, इसलिए हमें बहुत अच्छे मैनर्स धारण करने हैं। ओम शांति।